Hellow friends, आज हम 6th STD Maths उसमें का chapter no 4 operations on fraction में का practice set 12 solve करेंगे। लास्ट वीडियो में मैंने आपको practice set 11 solve करके दिया, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो आप मेरे चैनल पर जाके देख सकते हैं। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 1। देखिए क्या है, क्या करना है आपको, मल्टीप्लाई करना है। मल्टीप्लाई करना है तो उसके लिए आपको नीचे कुछ फ्रैक्शंस दिए गए, उनकी मल्टीप्लिकेशन करना है। तो चलिए सॉल्व करते हैं। तो चलिए अब देखिए, आप देखोगे तो यहाँ पे फ्रैक्शन दिए गए हैं, उसमें से आप देखो अगर आपको मल्टीप्लाई सॉरी एडिशन और सब्ट्रैक्शन करना होता था तो हम क्या करते थे, डिनोमिनेटर सेम करते थे। बट मल्टीप्लिकेशन करने के लिए आपको क्या करना है, डिनोमिनेटर सेम करने का कोई ज़रूरत नहीं है। मतलब हम यहाँ पे डिनोमिनेटर सेम नहीं करेंगे तो भी चलता है। मल्टीप्लिकेशन में ओनली आपको क्या करना है, न्यूमरेटर न्यूमरेटर की मल्टीप्लिकेशन और डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर की मल्टीप्लिकेशन। तो चलिए सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, सेवन मल्टीप्लाई वन और डिवाइडेड बाई यहाँ पे आ जाएगा फाइव मल्टीप्लाई फोर, इस तरह से हो जाएगा। तो सेवन वन ज़ा कितना होता है सेवन और फाइव फोर ज़ा कितना होता है ट्वेंटी। तो यहाँ पे आ जाएगा इस तरह से आपका सेवन डिवाइडेड बाई ट्वेंटी। ये हो गया सॉल्व। नेक्स्ट सेकंड देखेंगे, देखिए अब यहाँ पे भी क्या करना है आपको, डिनोमिनेटर सेम नहीं करना है, क्योंकि एडिशन और सब्ट्रैक्शन हो तभी आपको डिनोमिनेटर सेम करना है ओनली, बस उसके अलावा कहीं पे आपको सेम नहीं करना है। मल्टीप्लिकेशन में क्या करना है, न्यूमरेटर न्यूमरेटर की मल्टीप्लिकेशन और डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर की मल्टीप्लिकेशन, इस तरह से हो जाएगा। अब सिक्स टू ज़ा कितना होता है ट्वेल्व और सेवन फाइव ज़ा कितना होता है थर्टी फाइव, इस तरह से हो जाएगा। नेक्स्ट थर्ड वाला देखेंगे, यहाँ पे भी क्या करना है आपको, न्यूमरेटर न्यूमरेटर की मल्टीप्लिकेशन और डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर की मल्टीप्लिकेशन, इस तरह से राइट डाउन कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पे आप वो देखोगे तो डिनोमिनेटर सेम है, तो यहाँ पे भी आपको क्या है, घबराने की ज़रूरत नहीं है, कुछ नहीं होगा। सिर्फ क्या करना है आपको, मल्टीप्लिकेशन करना है। क्या करना है, न्यूमरेटर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर की मल्टीप्लिकेशन करना है। जैसे सबकी क्या सेम वैसे ही करना है। यहाँ पे सेम है तो उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। फाइव फोर ज़ा कितना होता है ट्वेंटी, इस तरह से हो जाएगा। नाइन वन ज़ा नाइन, नाइन नाइन ज़ा कितना होता है एटी वन, इस तरह से राइट डाउन कर दिया, ये हो गया। नेक्स्ट देखेंगे फोर्थ वाला, देखिए क्या है फोर, यहाँ पे भी क्या करना है आपको, न्यूमरेटर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर की मल्टीप्लिकेशन करना है। इलेवन मल्टीप्लाई सेवन, इस तरह से हो जाएगा। अब फोर टू ज़ा कितना होता है एट और इलेवन सेवन ज़ा सेवेंटी सेवन, इस तरह से हमारा आंसर आ गया। इस तरह से हमारा आंसर आ गया। नेक्स्ट आप देखेंगे तो नेक्स्ट देखिए फिफ्थ नंबर पे क्या है, वन बाई फाइव है, इसको भी क्या करना है आपको, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करना है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, one multiply seven divided by five multiply two, इस तरह से राइट डाउन कर दिया। Is equals to seven one ज़ा सेवन, मतलब वन सेवन मल्टीप्लाई किया तो सेवन, फाइव टू ज़ा टेन, इस तरह से राइट डाउन कर दिया। नेक्स्ट, नेक्स्ट सिक्स्थ वाला देखिए क्या है, यहाँ पे भी अगर हम क्या कर लेंगे, पहले यहाँ पे Nine divided by seven, question copy कर लेंगे, डिवाइडेड बाय सेवन मल्टीप्लाई एट। अब देखिए अगर आप मल्टीप्लिकेशन कर रहे हो तो आपको अगर कोई भी फ्रैक्शन का नंबर सेम दिखे तो आप उसका डिवीजन कर सकते हो, तो किस तरह से, या फिर आप उसको रिड्यूस कर सकते हो, तो किस तरह से कर सकते हो। देखिए अभी देखो यहाँ पे सेवन और ये सेवन दोनों एक ही टेबल में आते हैं, सेवन वन ज़ा सेवन एंड सेवन वन ज़ा सेवन, तो आप इसका इस तरह से स्मॉलेस्ट फॉर्म कर सकते हो। तो अब क्या बच जाएगा, न्यूमरेटर में नाइन मल्टीप्लाई वन बच जाएगा और डिनोमिनेटर में क्या बच जाएगा, वन मल्टीप्लाई एट, इस तरह से हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, नाइन वन ज़ा नाइन और वन एट ज़ा वन, सॉरी वन एट ज़ा एट, इस तरह से राइट डाउन कर दिया। नेक्स्ट सेवेंथ नंबर पे देखिए क्या है, यहाँ पे भी हम क्या कर लेंगे, पहले तो क्वेश्चन कॉपी कर लेंगे इस तरह से, सिक्स डिवाइडेड बाय फाइव। अब देखिए यहाँ पे अगर आप देखो तो इस सारे जो है सिक्स सिक्स के दोनों एक टेबल में आते हैं और फाइव और फाइव आते हैं, मतलब हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, इसको स्मॉलेस्ट फॉर्म या रिड्यूस कर सकते हैं। सिक्स वन ज़ा सिक्स, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव वन ज़ा फाइव, इस तरह से हमने क्या किया, इसको रिड्यूस्ड किया। अब क्या कर लेंगे, वन मल्टीप्लाई वन, न्यूमरेटर में वन वन बच गया इसलिए, और डिनोमिनेटर में क्या हो जाएगा, वन मल्टीप्लाई वन, क्योंकि यहाँ पे भी स्मॉलेस्ट फॉर्म किया तो वन मल्टीप्लाई वन। अब इन दोनों की मल्टीप्लिकेशन किया तो वन डिवाइडेड बाय वन, अब वन डिवाइडेड बाय वन है तो ये मतलब क्या हो जाएगा, ओनली वन, इस तरह से हो जाएगा। नेक्स्ट एट नंबर पे देखेंगे तो यहाँ पे भी क्या कर सकते हो आप, इन दोनों की न्यूमरेटर न्यूमरेटर की मल्टीप्लिकेशन और डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर की मल्टीप्लिकेशन कर सकते हो। तो यहाँ पे हम क्या कर लेंगे, इस तरह से राइट डाउन कर लेंगे। तो सिक्स टू ज़ा कितना होता है, ट्वेल्व, इस तरह से राइट डाउन कर दिया, इस तरह से ये हो गया। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे जो है मैंने क्या किया, गलती से यहाँ पे two by seven write down कर दिया, तो सॉरी यहाँ पे क्या है, three divide divide by two है, इस तरह से यहाँ पे है। तो अब हम क्या कर लेंगे, यहाँ पे कॉपी कर लेंगे, six divided by seven multiply three divided by two, question क्या किया हमने कॉपी कर लिया। हाँ अब आप देखो तो यहाँ पे देखोगे तो सिक्स और टू जो है वन टेबल में आता है, मतलब टू के टेबल में आता है, टू वन ज़ा टू और टू थ्री ज़ा कितना होता है सिक्स, इस तरह से राइट डाउन कर दिया। देन अब ऊपर न्यूमरेटर न्यूमरेटर की मल्टीप्लिकेशन मतलब थ्री मल्टीप्लाई थ्री हो जाएगा और डिवाइडेड बाय सेवन मल्टीप्लाई वन बच जाएगा, तो सेवन मल्टीप्लाई वन इस तरह से हो जाएगा। Is equals to three multiply three किया तो nine divided by seven multiply one किया तो सेवन, इस तरह से आंसर आ गया। समझ में आ रहा है? सॉरी यहाँ पे क्या है सेवनटीन है, सॉरी हाँ यहाँ पे सेवनटीन है, मतलब यहाँ पे भी क्या हो जाएगा सेवनटीन वन ज़ा सेवनटीन, इस तरह से। यहाँ पे क्या हुआ था, मैंने क्वेश्चन रॉन्ग लिख दिया था इसलिए अब यहाँ पे इस तरह से सॉल्व हो गया है। तो यहाँ पे आपका क्या हो गया, क्वेश्चन नंबर वन कंप्लीट हो गया। इस तरह से आपको क्या करना है, मल्टीप्लीकेशन करना है, बहुत ईजी है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू देखिए कि Ashok Rao planted bananas on two by seven of his field of twenty acres, what is the area of the banana plantation. देखिए क्या बोल रहे हैं, अशोक राव ने क्या किया, बनाना प्लांटेड किया, कितना two by seven of his field, मतलब उसके खेत में उन्होंने टू बाई सेवन हिस्से में क्या किया, उसने बनाना प्लांट किया।
ट्वेंटी वन एकड़ में से उन्होंने टू बाई सेवन हिस्से में क्या किया, उसने प्लांट किया, प्लांटेड किया बनाना। तो आपको बोल रहे हैं कि area of the banana find out करना है। ये क्या है, टू बाई सेवन फ्रैक्शन में दिया गया, बट आपको यहाँ पे क्या करना है, एरिया फाइंड आउट करना है। मतलब टू बाई सेवन का यहाँ पे क्या करना है, आपको एरिया फाइंड आउट करना है। तो चलिए इसके लिए क्या करते हैं, हम पहले डायग्राम बना लेते हैं। इस तरह से क्या करना है, समझ लीजिए ये क्या है, अशोक राव का फील्ड है ट्वेंटी वन एकर्स का। तो यहाँ पे राइट डाउन कर देंगे ट्वेंटी वन एकर्स। इस तरह से हमने राइट डाउन कर दिया। अब यहाँ पे जो है उसने क्या किया है, इतने इतने जो प्ला इतने एरिया में उसने क्या किया है, प्लांटेशन किया है, किसका, बनाना का। तो यहाँ पे राइट डाउन कर देंगे बनाना, बनाना। तो क्या पे टू बाई सेवन इतने हिस्से में उसने क्या किया, टोटल में से इतने इसमें प्लांटेड किया बनाना का। तो ये क्या करना है आपको, एरिया फाइंड आउट करना है। तो चलिए सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे क्या राइट डाउन कर देंगे, part, part of banana plantation, part of banana plantation is equals to, part of banana plantation is equals to कितना आएगा, टू बाई सेवन। इस तरह से राइट डाउन कर दिया। अब क्या हो जाएगा, टू बाई सेवन, और टोटल जो है वो कितना है, area, area of the field, area of the field is equals to area of the field total जो है उसका कितना है, ट्वेंटी वन एकर्स है। तो यहाँ पे क्या आएगा, ट्वेंटी वन एकर्स। इस तरह से राइट डाउन कर दिया। अब हमें क्या करना है, एरिया बन मतलब बनाने का प्लांटेशन का एरिया फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पे क्या राइट डाउन कर देंगे, एरिया ऑफ बनाना प्लांटेशन। यहाँ पे क्या होएगा, area of banana plantation, plantation इस तरह से राइट डाउन कर दिया, इज इक्वल्स टू। अब क्या करना है, area of area find out करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, two by seven multiply area of the field. क्या करेंगे, multiply area, area of the field. इस तरह से हमने राइट डाउन कर दिया एरिया ऑफ द फील्ड, इस तरह से हो गया। अब इज इक्वल्स टू ये हो गया हमारा टू बाई सेवन, इस तरह से राइट डाउन कर देंगे। और total area of the field वो कितना है हमारा, ट्वेंटी वन एकड़ से। तो यहाँ पे हम राइट डाउन कर देंगे ट्वेंटी वन, इस तरह से हो जाएगा। अब देखिए आपको पता होगा कभी भी डिनोमिनेटर में कुछ नहीं होता, यानी वन प्रेजेंट होता है। तो अब हम क्या कर लेंगे, आपको पता है न्यूमरेटर मतलब मल्टीप्लिकेशन में क्या होता है, न्यूमरेटर न्यूमरेटर की मल्टीप्लिकेशन और डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर की मल्टीप्लिकेशन। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, two multiply twenty one divided by seven multiply one, इस तरह से राइट डाउन कर दिया। अब देखिए अब अगर देखो तो यहाँ पे ट्वेंटी वन है और यहाँ पे क्या है, सेवन है। तो सेवन के टेबल में ट्वेंटी वन आता है, तो हम क्या कर सकते हैं, इन दोनों को डिवीजन मतलब स्मॉलेस्ट फॉर्म कर सकते हैं, मतलब सेवन वन ज़ा सेवन और सेवन थ्री ज़ा कितना हो जाएगा, ट्वेंटी वन। इस तरह से राइट डाउन कर दिया। अब क्या कर लेंगे, अब देखेंगे तो न्यूमरेटर में क्या है, थ्री है, तो हम क्या कर लेंगे, टू मल्टीप्लाई थ्री कर लेंगे, क्योंकि ट्वेंटी वन को डिवीजन कर दिया तो यहाँ पे इस तरह से हो जाएगा। अब देखिए क्या हो जाएगा, डिनोमिनेटर में वन वन ज़ा वन बच जाएगा, इसलिए वन वन ज़ा वन, इस तरह राइट डाउन कर दिया। अब इज इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, टू थ्री ज़ा या थ्री टू ज़ा कितना होता है, सिक्स डिवाइडेड बाय वन, इस तरह से हो जाएगा, मतलब ओनली सिक्स आ जाएगा। तो यहाँ पे क्या आएगा, सिक्स एकर्स आएगा, क्योंकि हमने एरिया ऑफ बनाना प्लांटेशन कितने में हुआ है वो सिक्स एकर्स में होगा है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इन सेंटेंस में राइट डाउन कर लेंगे। तो किस तरह से राइट डाउन करेंगे, the area, the area of banana plantation, area of banana plantation, plantation is six acres, six acres. क्या हुआ है, सेवन बाई टू, मत सेवन बाई टू जो फ्रैक्शन था उसका मतलब ट्वेंटी वन एकर्स में से उसने क्या, अशोक राव ने क्या किया है, सिक्स एकर्स में बनाना प्लांटेशन किया। यही क्या करना था आपको, एरिया फाइंड आउट करना था। तो यहाँ पे इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर टू कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए क्या, of the total number of soldiers in our army four by nine are posted on the northern border. देखिए क्या बोल रहे हैं, अपने पास जो our total number of soldier in, देखिए टोटल नंबर ऑफ सोल्जर जो है वो हमको मालूम नहीं है, उसमें से और जो तो अपने इसमें जितने सोल्जर्स है उसमें से four by nine are posted in northern border. क्या है उसमें से टोटल नंबर ऑफ सोल्जर्स जो है उसमें से फोर बाई नाइन जो है वो कितना है, four by nine northern border पे तैनात है। देन उसके बाद देखिए क्या, and one third, one third यानी one by three of them on the northern eastern border. उसमें से वापस जो टोटल आर्मी है उसमें से वन बाई थर्ड ही जो पार्ट है वो कितने, वन बाई थर्ड आर्मी जो वो क्या है नॉर्दर्न ईस्टर्न बॉर्डर पे तैनात है। If the number of soldiers in the north is five lakh forty thousand, how many are posted in the northern east. देखिए क्या बोल रहे हैं, number of soldiers in the northern, जो नंबर ऑफ सोल्जर्स है वो नॉर्दर्न में टोटल कितना है, फाइव लाख फोर्टी थाउजेंड है। तो पूछ रहे कि टोटल जो है number, how many are posted in the northern east. क्या करना है आपको, नॉर्दर्न ईस्ट में टोटल कितने आर्मी जो है वो सोल्जर्स कितने तैनात है वो आपको फाइंड आउट करना है। तो चलिए सॉल्व करते हैं। तो सॉल्व करने से पहले मैं क्या करती हूँ, आप लोगों को एक डायग्राम बना के दे देती हूँ, तो आपको क्या होगा, ईजी होगा समझने में। तो चलिए करते हैं शुरू। इस तरह से क्या करना है आपको, एक डायग्राम बना लेना है। अब देखिए ये क्या किया मैंने, डायग्राम बना लिया। अब आपको क्या बोले, टोटल जो है वो नॉर्दर्न बॉर्डर, नॉर्दर्न बॉर्डर, तो यहाँ पे मैं राइट डाउन कर देती हूँ northern, northern border, northern border, इस तरह से राइट डाउन कर दिया। अब इसमें से जो है फोर बाई नाइन इतने जो है वो क्या है तैनात है। देन उसके बाद बाकी जो है वो कितना है वन बाई थर्ड, वो जो है वो क्या है नॉर्दर्न ईस्ट में, तो यहाँ पे राइट डाउन कर देंगे नॉर्थ ईस्ट, नॉर्थ ईस्ट, इस तरह से। ये इसमें टोटल कितना है वन बाई थर्ड, देखना देखो ना वन बाई थर्ड, तो यहाँ पे आ जाएगा। और आपको क्या बोला है, इन दोनों में जो टोटल है वो कितना है five lakh and forty thousand. तो क्या करना है आपको, ये जो है आपको रेशो में दिया गया है उसको क्या करना है आपको नंबर्स में फाइंड आउट करना है। जैसे फाइव लाख फोर्टी थाउजेंड है, इस तरह से आपको फाइंड आउट करना है। तो चलिए सॉल्व करते हैं।
तो इस तरह से हमने राइट डाउन कर लिया। अब हम क्या कर लेंगे, यहाँ पे यहाँ पे राइट डाउन कर देंगे। सोल्जर जो है posted on the northern border, northern border पे टोटल सोल्जर कितने पोस्टेड है वो पहले राइट डाउन कर देंगे। तो यहाँ पे राइट डाउन कर देते हैं soldiers, soldiers posted, soldier posted on northern border, on northern border, इस तरह से हमने राइट डाउन कर दिया। तो टोटल नॉर्दर्न बॉर्डर पे कितने टोटल जो है सोल्जर्स है फोर बाई नाइन, इस तरह से राइट डाउन कर दिया। नेक्स्ट अब क्या कर लेंगे, number of, number of, number of soldiers, number of soldiers कितना दिया गया है हमको, इस तरह से हमने राइट डाउन कर लेंगे। Number of soldiers in the north, in the north, इस तरह से इज इक्वल्स टू क्या आएगा यहाँ पे, टोटल नंबर ऑफ सोल्जर्स कितना दिया नॉर्थ में, five lakh and forty thousand, तो इज ये हो गया। अब हम क्या कर लेंगे, इन दोनों की मल्टीप्लिकेशन करके number of soldiers in the northern border कितना है वो फाइंड आउट कर लेंगे। तो चलिए सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे इस तरह से हमने राइट डाउन कर लिया। अब क्या कर लेंगे यहाँ पे, number, number of, number of soldiers, number of soldiers क्या आएगा यहाँ पे, number of soldiers in the, in the northern border, in the northern, northern border, northern border, इस तरह से राइट डाउन कर दिया। तो ये हो गया। अब इज इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, ये हो गया फोर बाई नाइन मल्टीप्लाई क्या हो जाएगा, five lakh and forty thousand, इस तरह से हो जाएगा। अब देखिए आप सभी को पता है कभी भी डिनोमिनेटर में नहीं हो कुछ तो वन होता है। तो अब हम क्या कर लेंगे, इन दोनों की मल्टीप्लिकेशन कैसे हो जाएगी, four divided by nine multiply five lakh forty thousand, और डिनोमिनेटर में कुछ नहीं यानी कभी भी क्या होता है वन होता है, तो यहाँ पे आएगा आपका वन। अब हम क्या कर लेंगे, इन दोनों न्यूमरेटर न्यूमरेटर की मल्टीप्लिकेशन और डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर की मल्टीप्लिकेशन, सॉरी यहाँ पे क्या आएगा फोर आएगा। तो इस तरह से हमने राइट डाउन कर दिया, न्यूमरेटर न्यूमरेटर कर दिया, अब डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर, इस तरह से हो गया। अब आप देखो तो नाइन जो है वो नाइन के टेबल में क्या है फिफ्टी फोर आता है, तो हम क्या कर लेंगे इसका स्मॉलेस्ट फॉर्म कर लेंगे, नाइन वन ज़ा नाइन और क्या हो जाएगा नाइन सिक्स ज़ा कितना होता है फिफ्टी फोर, तो यहाँ पे आएगा सिक्स, इस तरह से राइट डाउन कर दिया। अब ये क्या हो जाएगा फोर मल्टीप्लाई सिक्सटी, अब हम क्या कर लेंगे ये मल्टीप्लाई सिक्स नाइन सिक्स ज़ा फिफ्टी फोर हो गया, तो यहाँ पे जीरो जीरो इस तरह से ये हो गया हमारा सिक्सटी थाउजेंड। अब क्या कर लेंगे डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर मतलब क्या हो जाएगा वन मल्टीप्लाई वन किया तो इस तरह से हो जाएगा। अब क्या हो जाएगा सिक्स फोर ज़ा कितना होता है ट्वेंटी फोर, तो यहाँ पे आएगा twenty four zero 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 and zero, मतलब two lakh and forty thousand divided by one multiply one किया तो वन हो जाएगा। इस तरह से राइट डाउन कर दिया। अब देखिए आपको पता है डिनोमिनेटर में कभी वन नहीं राइट डाउन कर तो भी चलता है, तो आपका आंसर क्या आया टू लाख फोर्टी थाउजेंड, इस तरह से आपका आंसर आ गया। तो इसका मतलब इसको हम क्या कर लेंगे इन सेंटेंस में राइट डाउन कर लेंगे। तो किस तरह से सेंटेंस में राइट डाउन करना है, तो यहाँ पर राइट डाउन करते हैं soldiers, soldiers posted on, soldiers posted on क्या आएगा यहाँ पे, northern, northern, northern border are कितने हैं वो total, two lakh forty thousand, two lakh forty thousand. इस तरह से आपका आंसर आ गया। यहाँ पे हमने क्या किया, टू लाख फोर्टी थाउजेंड इस तरह से हमने आंसर निकाल लिया। अब हम क्या करेंगे, नॉर्थन ईस्ट का फाइंड आउट करेंगे। अब यहाँ पे हम क्या लिख लेंगे, north, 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 north eastern border, east, eastern border, इस तरह से हमने राइट डाउन कर दिया। अब इज इक्वल्स टू क्या आएगा, वन बाई थर्ड आएगा, क्योंकि यहाँ पे वन बाई थर्ड है, इसलिए अब क्या करना है, नंबर ऑफ सोल्जर्स जो है वो राइट डाउन कर देंगे। तो यहाँ पे आएगा number, number of soldiers, number of soldiers, इस तरह से हमने राइट डाउन किया। इन द नॉर्थ, नॉर्थ पे टोटल नंबर ऑफ सोल्जर्स कितने वो फाइंड आउट कर लेंगे, राइट डाउन कर लेंगे, सॉरी हाँ। तो इस तरह से हो जाएगा, इज इक्वल्स टू कितने हैं, five lakh and forty thousand. तो इस तरह से हमने राइट डाउन कर लिया। अब क्या करना है आपको पता है, इन दोनों में मल्टीप्लिकेशन हो जाएगी। तो यहाँ पे therefore number of, number, number of soldiers, number of soldiers इस तरह से हमने राइट डाउन कर दिया। In the north, in the, in the north, north east, eastern border, इस तरह से राइट डाउन कर दिया। तो इज इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, is equals to one by three multiply five lakh forty thousand, इस तरह से हमने राइट डाउन कर दिया फाइव लाख फोर्टी थाउजेंड। अब हम करेंगे cross sorry multi numerator numerator और डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर की मल्टीप्लिकेशन। तो क्या हो जाएगा, फाइव लाख फोर्टी थाउजेंड, इस तरह से हमने राइट डाउन कर दिया। अब इसके डिनोमिनेटर में थ्री है, तो कभी भी इसके इसमें कुछ नहीं हो, यानी वन प्रेजेंट होता है डिनोमिनेटर में, तो ये वन हो गया। अब क्या कर सकते हो आप, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री वन ज़ा थ्री, और क्या हो जाएगा थ्री जो है, अब यहाँ पे बच जाएगा टू, यानी यहाँ पे हो जाएगा थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर। तो अब क्या हो जाएगा वन मल्टीप्लाई एट और ये फोर जीरो, यानी मतलब हो जाएगा वन लाख एटी थाउजेंड। इस तरह से राइट डाउन कर दिया। और डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर में वन रहेगा, मतलब वन मल्टीप्लाई वन करोगे तो वन हो जाएगा। अब इन दोनों की मल्टीप्लिकेशन किया तो वन लाख एटी थाउजेंड ही आएगा ओनली, इस तरह से आ गया। तो ये हो गया आपका नॉर्थ ईस्टर्न बॉर्डर पे तैनात जो है वो इतने सोल्जर्स है। तो इसको हम क्या कर लेंगे, इन सेंटेंस में राइट डाउन कर लेंगे। तो किस तरह से करेंगे, चलिए राइट डाउन करते हैं। Soldiers, soldiers posted, soldiers posted on north, north, north eastern border R total कितने आया है R one lakh eighty thousand. इस तरह से हमने राइट डाउन कर दिया। तो इस तरह से क्या हो गया आपका यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थ्री कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पे आपका practice set 12 भी कंप्लीट हो चुका है। तो आज के लिए इतना ही, मिलती हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.